सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Reviewer AVS में। तो आज हमारे पास है One plus Nord 3, जिसे मैं पिछले एक हफ्ते से यूज कर रहा हूं और आज मैं आपको अपना इसका एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूं। तो अगर स्टार्ट करें अनबॉक्सिंग से, तो One plus वालों ने एक तो बहुत सही काम किया है कि वो उन्होंने ऑलमोस्ट हर चीज़ जो आप एक स्मार्टफोन के साथ यूज करने वाले हो वो बॉक्स के अंदर ही देना शुरू कर दिया है। तो अगर बात करें ये केस से, तो आपको जो एक कोई नॉर्मल केस नहीं मिलता है जो कि ट्रांसपेरेंट हो, आपको एक बहुत ही फ़ोन के कलर से मैचिंग केस मिलता है और जो कि काफ़ी खूबसूरत है और काफ़ी ज़्यादा क्वालिटी भी उसकी अच्छी है। तो ये एक ऐसा केस है जिसे आप बेझिझक होकर अपने स्मार्टफोन के साथ यूज कर सकते हो और आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा। और इसके बाद अगर बात करें चार्जर की, तो यहाँ पर कई स्मार्टफोन कंपनियाँ चार्जर ही नहीं दे रही हैं और इन्होंने चार्जर दिया भी है तो 80 वाट का, और ना केवल चार्जर अच्छा दिया बल्कि जो इसके साथ वायर दी है वो कंप्लीट 1 मीटर की दी है, जो कि एक काफ़ी सही चीज़ है। इस फ़ोन को 20% से 80% तक 20 मिनट के अंदर कर देता है, जो कि काफ़ी सही बात है। और इसके बाद अगर हम मैं इसके Battery लाइफ के बारे में बात करूँ कि कितना स्क्रीन ऑन टाइम मुझे मिलता है, तो इसके लिए इसके बारे में मुझे कहने को काफ़ी कुछ है। तो मैं आपको कुछ फ़ोटो दिखाता हूँ। तो ये मैंने जब फर्स्ट टेस्ट किया था, जब मैंने फ़ोन को 80% तक चार्ज किया था और बिना किसी सेटिंग्स को चेंज किए जब मैंने यूज़ किया तो मुझे 5 घंटा 17 मिनट का स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिला, जो कि मेरे हिसाब से ज़्यादा बुरा तो नहीं है, पर मैं ज़्यादा अच्छा भी नहीं कहूँगा। उसके बाद मैंने इस फ़ोन में फोर जी ऑन किया, मतलब कि मैंने फाइव जी डिसेबल कर दिया और सिर्फ और सिर्फ फोर जी के बलबूते पे एक पूरा दिन यूज किया और मुझे 5 घंटा 40 मिनट का Battery बैकअप देखने को मिला। और जब मैं मैंने Battery सेविंग मोड ऑन किया और फाइव जी के साथ इसे यूज़ किया तो मुझे 5 घंटा 30 मिनट की Battery देखने को मिली। और जब मैंने 120 हर्ट्ज़ की इसकी जो Display की Display की सेटिंग्स है उसे इनेबल कर दिया तो मुझे Battery 4 घंटा 18 मिनट की देखने को मिली, जो कि काफ़ी कम मुझे लगी। इस यहाँ पर मुझे ल, काफ़ी Battery की कमी लग रही थी। मुझे लगता है कि कंपनी को यहाँ पर कुछ करने की ज़रूरत थी, क्योंकि यहाँ Battery कम, ये 120 हर्ट्ज़ में काफ़ी Battery कम मिल रही है। तो Battery ड्रेनेज 120 हर्ट्ज़ पे काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। और यहीं पर अगर मैं बात करूँ, जब मैंने इस फ़ोन को 60 हर्ट्ज़ पे यूज़ किया पूरा एक दिन, तो मुझे काफ़ी अच्छा Battery बैकअप देखने को मिला। 17% का ड्रेन होने के बाद मुझे 6 घंटा 46 मिनट का Battery बैकअप देखने को मिला, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसके अलावा अगर मैं रिसेंटली अभी देखूँ तो मुझे मुझे मैं ये भी कहूँगा कि फ़ोन थोड़ा मेरी यूजेस के हिसाब से ऑप्टिमाइज़ हो रहा है और कंपनी ने भी एक दो अपडेट्स ऐसे भेजे थे जिसमें Battery ऑप्टिमाइज ऑप्टिमाइजेशन के बारे में कहा गया था। तो हाँ, मुझे अभी हाल फिलहाल में Battery बैकअप हर बार 6 घंटा से तो अबव ही देखने को मिला था। शुरुआती दिनों में मुझे 5 घंटे के Battery बैकअप दिख मिल रहे थे, पर अभी ये Battery बैकअप काफ़ी ज़्यादा सही हुआ है।
और मैं बता दूं कि मैंने इसमें जितने भी आपको यहाँ पर अभी स्क्रीनशॉट दिखा है उसमें मैंने Battery को 80% से ज़्यादा चार्ज नहीं किया था। तो Battery बैकअप तो अच्छा है, कोई ज़्यादा ख़राब Battery बैकअप देखने को नहीं मिल रहा है। Battery बैकअप मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और अगर आप बात करें हीटिंग की, चार्ज के दौरान हीट होता है कि नहीं, तो मैं कहूँगा कि फ़ोन जो है वो जब ना ये सिक्सटी परसेंट के ऊपर पहुँच जाता है चार्ज होते होते तो वो थोड़ा सा वार्म हो जाता है और ये चार्जर असल में अच्छा खासा हीट होने लगता है। पर फ़ोन अपने टेम्परेचर को मेंटेन कर लेता है और चार्जिंग बंद होने के पाँच मिनट के अंदर वापस कूल भी हो जाता है। तो चार्जिंग की एज सच कोई शिकायत नहीं है मुझे। और अगर अब मैं बात करूँ परफॉर्मेंस की, तो आपको इस फ़ोन के अंदर Mediatek dimensity 9000 processor मिलता है, जो कि 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। तो अगर आप इसकी ये N two two benchmark test करेंगे तो आपको इसमें एक मोड देखने को मिलता है, high performance mode. High performance mode on करने के बाद आपको एन टू टू स्कोर दस लाख मिलते हैं और परफॉर्मेंस मोड को ऑफ करने पे आपको एन टू टू स्कोर नौ लाख के करीब मिलते हैं। तो इस प्राइस के अकॉर्डिंग ये परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और अगर आप CPU थ्रॉटलिंग की बात करेंगे तो अब मैंने, मैंने इसमें हाई परफॉर्मेंस मोड ऑन करके तो CPU थ्रॉटलिंग टेस्ट नहीं किया था, पर जब मैंने नॉर्मल मोड में CPU थ्रॉटलिंग टेस्ट किया तो मुझे कुछ ऐसे परफॉर्मेंस देखने को मिले। तो आपको इसमें 83% CPU थ्रॉटलिंग देखेगी मैक्स परफॉर्मेंस में, जो कि काफ़ी अच्छी है। पर अगर आप इसे हाई परफॉर्मेंस मोड ऑन करके CPU थ्रॉटलिंग का ग्राफ देखेंगे तो जो कि काफ़ी अच्छा नहीं है। तो एक नॉर्मल यूज़र तो शायद ही हाई परफॉर्मेंस मोड ऑन करेगा, क्योंकि इसमें हाई परफॉर्मेंस मोड ऑन होके भी नहीं आता है और कोई, मुझे नहीं लगता कि कोई नॉर्मल आदमी इसे ऑन करने वाला है। और एवरीडे यूजेस में आपको ऐसा कभी भी फील नहीं होगा कि आपको हाई परफॉर्मेंस मोड ऑन करने की ज़रूरत है। तो परफॉर्मेंस की इसमें कोई कमी नहीं है। बहुत ही ज़्यादा हैवी लेवल की आप परफॉर्मेंस की उम्मीद नहीं कर सकते, क्योंकि CPU थोड़ा सा उस जगह पे थ्रॉटल करते हुए दिखता है। पर नॉर्मल यूजेस में या फिर एवरीडे टास्क में इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी निकल के आती है। तो ये आपको, ये ज़्यादातर लोगों को सेटिस्फाई कर देगा। कैजुअल गेमिंग की बात करें तो आप कर सकते हैं, थोड़ी सी प्रो लेवल की गेमिंग हाँ हो जाएगी, पर एक अच्छी खासी एकदम पूरी तरह से अगर आप इसे सोचते हैं कि यह गेमिंग स्मार्टफोन है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, तब ये उस लेवल की परफॉर्मेंस आपको नहीं दे पाएगा। अगर परफॉर्मेंस की बात कर ही रहे हैं तो मैं आपको ये भी बता दूं कि इसके अंदर एट जी बी RAM जो कि L P D D R five X है और इसके अंदर स्टोरेज मिलती है आपको one twenty eight G B जो कि U F S three point one है। वैसे इसके साथ एक और मॉडल आता था सोलह जी बी RAM और दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज वाला, पर वो अभी अवेलेबल नहीं है। तो मुझे सिर्फ और सिर्फ यही एक ऑप्शन मिला जो कि आपको करीब छब्बीस हज़ार रुपये की प्राइस पे मिलता है।
तो अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो आप इसे ख़रीद सकते हैं। अगर मैं फ़ोन की डिज़ाइन की बात करूँ तो पीछे आपको दो ये बड़े-बड़े कैमरा देखने को मिलते हैं। साइड में आपको यहाँ पर एक पावर बटन देखने को मिलता है। फिर ऊपर यहाँ पर है अलर्ट स्लाइडर। अलर्ट स्लाइडर के बारे में बता दूँ कि कैसे काम करता है। जैसे कि मैं एक बार स्क्रीन ओपन कर देता हूँ, फिर अलर्ट स्लाइडर अभी रिंग पे है। मैं एक बार ऊपर करूँगा ये वाइब्रेट पे आएगा, एक और बार ऊपर करूँगा तो ये साइलेंट हो जाएगा। इसके बाद उल्टा करने पर उल्टा होता है। जो ये फीचर बड़ा कमाल का है कि आप बिना स्क्रीन खोले ही आप इसकी आप इसे रिंग या साइलेंट पर रख सकते हैं, जो कि आपको ऑफिस या फिर ये मीटिंग के दरमियान काफ़ी ज़्यादा कारगर आपका मदद करेगा। इसके अलावा ऊपर बात करूँ तो ऊपर यहाँ पर आपको स्पीकर या I R blaster मिलता है और यहाँ पर साइड में आपको वॉल्यूम बटन देखने को मिलता है और नीचे की ओर यहाँ टाइप सी जो कि U S B two point two है, स्पीकर, माइक्रोफोन और यहाँ पर आपको सिम ट्रे टूल मिलता है जिसमें आप दो नैनो सिम लगा सकते हैं। दोनों के दोनों 5G सपोर्ट करते हैं। इस फ़ोन में आपको 6.74 इंच की 1.5 के रेजोल्यूशन वाली amoled display मिलती है जो कि HDR 10+ को सपोर्ट करती है और वो 120 हर्ट्ज़ की है। 120 हर्ट्ज़ की सेटिंग्स में आपको एक ऑप्शन मिलेगा, जब आप यहाँ पर डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे जाएंगे और यहाँ पर आप जब रिफ्रेश रेट को सेलेक्ट करेंगे तो आपको हाई का ऑप्शन मिलेगा और आप हर एक पर्टिकुलर ऐप को 120 हर्ट्ज़ पे, पे शिफ्ट कर सकते हैं। जैसे अगर कोई ऐप आपके 60 हर्ट्ज़ पे ही चलता है या 90 हर्ट्ज़ पे ही चलता है तो आप उसे बढ़ा के 120 हर्ट्ज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी सही है। इससे आपका हर ऐप 120 हर्ट्ज़ पे आप इजीली चला पाएंगे और आपको चलाने में किसी भी तरह की दिक्कत नहीं महसूस होगी, आपको बहुत ज़्यादा स्मूथ लगेगा। अगर मैं बात करूँ इसके कैमरा की तो आपको इसके पीछे में एक मेन कैमरा मिलता है जो कि 50 मेगापिक्सल का है। एक Ultra Wide कैमरा मिलेगा 8 मेगापिक्सल का और एक Macro लेंस मिलेगा 2 मेगापिक्सल का। और इसमें जो ये सामने पंच होल कैमरा है वो है 16 मेगापिक्सल का। अब अगर वीडियो की बात करें तो आपको फ़ोटो काफ़ी अच्छी मिलती है। फ़ोटो में आप रेशियो सेलेक्ट कर सकते हैं जो कि काफ़ी सही ऑप्शन है। इसमें आपको हाई रेस का ऑप्शन मिलता है जिसमें ये अपनी 50 मेगापिक्सल से एक रॉ फोटो खींचता है बिना किसी एडिट किए हुए, जो कि काफ़ी अच्छी फ़ोटो निकलती है। आपको ये पसंद आएगी। पर अगर आपको थोड़ी सी थोड़ी सी ब्यूटी पसंद आती है तो आपको इसके नॉर्मल ऑप्शन को भी सेलेक्ट करना चाहिए जिसमें आपको काफ़ी अच्छी फ़ोटो देखने को मिल जाती है। अगर बात करें वीडियो की तो वीडियो में आप maximum 4K at 60 FPS तक शूट कर सकते हैं। इसमें आपको ए आई हाईलाइट मोड का ऑप्शन मिलेगा, पर इसमें दिक्कत यह है कि ये अपने आप ही तब 1080p at 30 FPS पर शिफ्ट कर लेता है, इससे ज़्यादा ये ए आई में सपोर्ट नहीं करता है। इसमें Ultra Wide लेंस का ऑप्शन मिलता है। Ultra Wide लेंस पे ये maximum 1080p at 60 FPS पर शूट कर सकता है।
और अगर बैक कैमरे की बात करें तो बैक कैमरा में ये मैक्सिमम 1080p या 30 FPS पर शूट कर सकता है। इसमें नाइट मोड भी आता है, नाइट मोड काफ़ी अच्छी फ़ोटो खींच लेता है, जितना उसे करना चाहिए उतना वो काम करता है और फ़ोटो काफ़ी अच्छी आ जाती है। थोड़ी सी पंची और कई बार थोड़े से कलर ज़्यादा देखने को मिलते हैं, पर ओवरऑल ज़्यादातर जनता इससे खुशी होगी। अगर पोर्ट्रेट की बात करें तो पोर्ट्रेट भी काफ़ी अच्छी फ़ोटो खींच लेता है। पोर्ट्रेट का मैं आपको कुछ एग्जांपल दे दूंगा। पोर्ट्रेट फ़ोटो हाँ, ये थोड़ी सी इसकी अभी भी एक्यूरेसी में कमी है, कई बार वो थोड़ा बैकग्राउंड को भी सेलेक्ट कर लेता है जिसे कि अभी ठीक करने की ज़रूरत है, नहीं तो पोर्ट्रेट फ़ोटो अच्छी आती है। इसके अलावा कैमरा में नॉर्मल बेसिक फीचर्स दिए हुए हैं जैसा कि एक नॉर्मल स्मार्टफोन में मिलना चाहिए, जैसे Macro का ऑप्शन है, फिल्म का ऑप्शन है, slow mo, dual view, extra HD, panorama और प्रो। तो ये ऐसा कैमरा में कोई शिकायत नहीं है, कैमरा से फ़ोटो अच्छी आ जाती है। कैमरा के बारे में मैं आपको ये कहूँगा कि अगर आप इसे रैंकिंग देना चाहते हैं तो 20 में से आप 18 नंबर इसकी फ़ोटो की क्वालिटी को लेकर दे सकते हैं। अगर मैं बात करूँ इसके ओएस की, तो मैं सबसे पहले बता दूं कि आपको इसके साथ 3 साल का एंड्रॉयड ओएस अपडेट और 4 साल का सिक्योरिटी अपडेट साथ में मिलता है। अभी ये फ़ोन 1 साल पुराना हो चुका है और इसमें Android 14 का अपडेट आ चुका है, तो अब केवल 2 साल के एंड्रॉयड अपडेट और 3 साल के ही ये सॉफ्टवेयर अपडेट्स बाकी हैं। अब ओएस के बारे में ये बता दूं कि ओएस काफ़ी ज़्यादा क्लीन है, आपको किसी भी तरह के एड्स देखने को नहीं मिलते। कुछ प्री इंस्टॉल ऐप होते हैं जैसे नेटफ्लिक्स और स्पॉटिफाई, और कुछ गूगल के ऐप जैसे गूगल पे, गूगल होम। इसके अलावा तो कोई ऐप आपको डाउनलोडेड नहीं मिलेंगे, जो कि काफ़ी सही है कि क्योंकि आपका सॉफ्टवेयर काफ़ी ज़्यादा क्लीन मिलता है। अब अगर इस, इस अभी इसमें Android 14 का अपडेटेड है तो मैं आपको कुछ फीचर्स दिखाना चाहूँगा। जैसे एक सबसे मुझे कमाल का फीचर लगता है इसमें क्विक, क्विक लॉन्च। तो क्विक लॉन्च आप देख सकते हैं ये किस तरह से काम करता है। तो आप अपने हिसाब से किसी भी पर्टिकुलर ऐप को ये सेलेक्ट कर सकते हैं जो कि लॉन्चिंग के टाइम पे खुलेगा। तो मैं आपको इसका ये आपको करके दिखाता हूँ कि कैसे काम करता है। स्क्रीन आपने ऑफ की, जैसे ही आपके सामने फिंगरप्रिंट का ऑप्शन आया आपने उस पर क्लिक किया। उसके बाद आप अपने हिसाब से किसी भी तरह का जिस तरफ के ऐप की तरफ अपनी उंगली करेंगे उस तरफ का ऐप ओपन हो जाएगा। जैसे अगर मैं यूट्यूब की तरफ इसे स्लाइड करता हूँ तो यूट्यूब ओपन हो जाएगा, जो कि काफ़ी सही चीज़ है और आपको ज़्यादा अपने फ़ोन में घूमना नहीं पड़ता और आप डायरेक्टली किसी ऐप पे जंप कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कमाल का फीचर है। इसके अलावा अगर मैं कुछ फीचर्स की बात करूँ तो आपको इसमें मिलेगा एक स्मार्ट स्लाइड बार का ऑप्शन, जिसमें स्मार्ट स्लाइड बार को आपको ऑन करना पड़ता है, ये ऑफ रहता है और इसमें आपको फाइल डॉक के ऑप्शन को ऑन कर देना है।
फाइल डॉक एक बहुत ही कमाल का फीचर है जिसको मैं आपको करके दिखाता हूँ कि कैसे काम करता है। जैसे अगर आप यहाँ पर स्क्रीन पे स्लाइड करेंगे तो आपको यहाँ पर फाइल डॉक मिलेगा। तो अभी फाइल डॉक में कोई कंटेंट नहीं है, मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे काम करता है। मैंने, मैं इमेजेस पे गया, किसी भी एक फ़ोटो पे क्लिक किया, उस फोटो पे लॉन्ग प्रेस किया, तो ये एक और फीचर है कि वो फ़ोटो का कटआउट सामने आ जाता है और मैं इसने, मैंने इसे इस फाइल डॉक में सेव कर लिया। हम इसे कितने भी फ़ोटोज़ या फिर ना टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हैं और इसे कॉपी करके रख सकते हैं। और उसके बाद हमें जहाँ कहीं पर भी पेस्ट करना है, हमें बस उस जगह पे जाना है, क्लिक करना है और उसके बाद फाइल डॉक पे साइड से क्लिक करना है और फोटो पे लॉन्ग प्रेस करना है और आप इसे डाल दीजिए। तो ये, ये फीचर काफ़ी ज़्यादा आपको ईजी फील कराएगा, जिससे आप किसी भी काम को बहुत ही ईजिली कर पाएंगे और आपको कॉपी पेस्ट करने में काफ़ी ज़्यादा सहूलियत महसूस होगी। इसके अलावा अगर मैं कुछ फीचर्स की बात करूँ तो आपको इसमें इनबिल्ट स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है और अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे प्रेस करेंगे तो देखिए ऊपर स्क्रीन रिकॉर्डिंग का टाइमर शुरू हो गया है और वो स्क्रीन पे ही उस ऊपर फ्लोट करते रहता है। और आपको जब भी ना आपकी वीडियो पूरी हो चुकी हो आपको बस उस पर लॉन्ग प्रेस करना है और वो बंद हो जाएगा। कुछ और ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग के सेटिंग्स की बात करें तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग के सेटिंग्स में आप maximum ten eighty P at sixty M B per second पे शूट कर सकते हैं, जो कि एक सही चीज़ है। इसके अलावा फ्रेम रेट्स को भी आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं और आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि वो आपकी स्क्रीन के टचेस को शो करे या ना करे और वो माइक्रोफोन को सही रिकॉर्ड करे या ना करे। तो आपको इनबिल्ट स्क्रीन रिकॉर्डर शायद ही उतना यूजफुल ना लगे, पर मेरे हिसाब से ये काफ़ी यूजफुल है, क्योंकि ये आपके अगर आपको कभी भी कल को कुछ स्क्रीन रिकॉर्ड करना पड़े तो ये उसके काफ़ी काम आता है। इसके अलावा अगर मैं कुछ फीचर्स की बात करूँ तो इसमें आपको लिंक टू विंडोज़ का ऑप्शन मिलता है। अगर हम लिंक टू विंडोज़ पे क्लिक करें तो हाँ, ये एक इन्होंने खुद एक ऐप ही अब सॉफ्टवेयर में इम्प्लीमेंट करके दिया है कि आप विंडोज़ से डायरेक्टली लिंक कर सकते हैं बिना किसी थर्ड पार्टी ऐप का यूज किए। बस आपको अपने, अब आपको एक क्यूआर कोड स्कैन करना है जो आपके कंप्यूटर पर शो कर रहा हो और आपको लिंक हो जाना है। उसके बाद तो ये आपको मैक वाला एक्सपीरियंस देगा, किसी भी तरह की फ़ोटो या फिर कॉल तक को आप अपने लैपटॉप में रिसीव कर सकते हैं, आपको उसके लिए मोबाइल को छूने तक की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा ओ एस की बात करें तो ओ एस काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। अगर आप इसमें पावर, इसमें अगर आप हॉटस्पॉट ऑन करते हैं तो आपको शो करता है कि कितना एम बी ट्रांसफ़र हुआ है। हॉटस्पॉट में अगर कुछ लोगों को शायद पता ना हो, सैमसंग में आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है कि आप हॉटस्पॉट पे लिमिट लगा सकते हैं कि ना आपको आप मैक्सिमम कितना डेटा किसी को सेंड करना चाहते हैं, कितने डिवाइस कनेक्ट करना चाहते हैं। जैसे इसमें किसी को ब्लैकलिस्ट करने का ऑप्शन है, ये सारे ऑप्शन सैमसंग में आपको देखने को नहीं मिलते, पर वन प्लस में मुझे देखने को मिले जाके, जो कि काफ़ी अच्छा बात है। अगर मैं इसके एक और फीचर की बात करूँ तो इसमें आपको I R blaster देखने को मिलता है। तो I R blaster के बारे में बता दूँ कि इससे आप अपने फ़ोन को किसी भी रिमोट वाली डिवाइस के लिए रिमोट बना सकते हैं। जैसे मैंने अपने टाटा स्काई केबल के लिए इसे कनेक्ट किया है, तो मुझे बस क्लिक करना और उसका रिमोट बन के तैयार है। अब मुझे बस अपने अपने सेट टॉप बॉक्स की डायरेक्शन में कुछ भी टाइप करना है और ये उसका रिमोट की तरह काम करेगा। ये आप ना केवल इसे एक टीवी के लिए यूज़ कर सकते हैं, बल्कि आपके पास इतने तरह के ऑप्शन हैं, आप फ़ैन, एसी या फिर प्रोजेक्टर या फिर एयर प्योरीफायर, किसी के लिए भी इसका रिमोट की तरह यूज कर सकते हैं। तो ये फीचर काफ़ी कम कंपनियां प्रोवाइड करती हैं, पर ये फीचर काफ़ी मुझे कमाल का लगा और मुझे लगता है कि बाकी कंपनियों को भी ऐसे फीचर्स देने चाहिए। वैसे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में भी एक नया फीचर यहाँ पर ऐड हुआ है। अगर आप वॉलपेपर एंड स्टाइल में जाके ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ये C O two carbon footprint show करने वाला ऑप्शन है। ये एक्चुअल में आपको मोटिवेट करता है कि अगर आप अपनी गाड़ी का यूज ना करके अगर आपसे पैदल चल के कहीं पहुंचते हैं तो आप जितना भी सी ओ टू बचाएंगे ये आपको शो करेगा। तो ये आपको एक तरह से मोटिवेट करता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पैदल चलें और अपनी हेल्थ का ध्यान रखें। Battery को लेकर मैं एक बात ये भी कहना चाहूँगा कि कई बार Battery में एक इशू देखने को मिलता है कि जैसे कि इस फ़ोन के सॉफ्टवेयर में आपको ये ऑप्शन मिलेगा कि 80% पे जाके इसकी चार्जिंग रुक जाए। तो जैसे अगर मैं Battery ऑप्शन पे जाता हूँ और वहाँ पर Battery हेल्थ पे क्लिक करता हूँ तो आपको ये ऑप्शन मिलेगा स्टॉप चार्जिंग एट 80%। तो इन्होंने फीचर दिया है, काम भी करता है, पर हर बार सही काम नहीं करता। मतलब कि कई बार मैंने ऐसा देखा है कि 80% के बाद भी चार्ज हो रहा होता है, तो मुझे मैनुअली जाके बंद करना पड़ता है। ये इशू को ठीक किया जा सकता है, पर कंपनी ने अब तक ठीक नहीं किया है। तो ना आपको भी एक बार ध्यान रखना होगा कि ना आप इसके 80% वाले पे उतना भरोसा नहीं कर सकते हैं, ये कई बार धोखा दे देता है। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।